Cricket lovers, Bangladesh versus India second O D I, तो मैं बताऊंगा कि कैसा रहा एक्सपीरियंस, बांग्लादेश ने कैसे भारत को हराया, Rohit शर्मा का कैसे मेहनत उनकी वेंस चली गई, कैसे वो इंजर्ड होने के बावजूद इतनी बेहतरीन बल्लेबाजी करते गए, क्या टेस्ट सीरीज से जुड़ी बुरी खबर है भारतीय टीम के लिए, क्या सरप्राइजिंग आने वाले हैं और इस सीरीज़ में बांग्लादेश ने क्या खोया क्या पाया और भारतीय टीम को क्या करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिए कि आपको बांग्लादेश वर्सेस इंडिया की सीरीज़ में सबसे बेहतरीन क्या लगा। तो पहला मैच हम बहुत क्लोज हारे, बांग्लादेश ने अच्छा फिनिश किया और लास्ट विकेट की पचास प्लस रन की पार्टनरशिप की। वही सेकंड ओडीआई में भारत का लक ने साथ दिया, बांग्लादेश की पहले बल्लेबाजी आती है, साठ रन पर छः विकेट गिर जाते हैं। तो लकीली नब्बे परसेंट जहाँ तक देखा जाता है ना, तो ये होता है कि जिस टीम के साठ पे छः हो जाते हैं वो मैक्सिमम एक सौ पचास कर लेगी, एक सौ अस्सी कर लेगी, परंतु नहीं। बांग्लादेश में महमूदुल्लाह और mehidy Hasan मिराज की क्या पार्टनरशिप हुई और भारतीय टीम की खराब फील्डिंग की वजह से लगातार खिलाड़ी इंजर्ड होने की वजह से कॉन्फिडेंस शैटर्ड होता गया और ईजिली बांग्लादेश के प्लेयर स्कोर करते गए। उमरान मलिक एक टाइम पे काफ़ी ज़्यादा लीथल दिख रहे थे, परंतु मेहंदी हसन ने बहुत जल्दी उनको टैकल किया और बहुत कमाल के और टैलेंटेड खिलाड़ी मुझे मेहदी हसन मिराज लगे हैं। पहले मैच में भी काफ़ी बेहतरीन परफॉर्मेंस किया और यहाँ भी काफ़ी अच्छा किया और बांग्लादेश के काफ़ी लंबे समय से अच्छा करते हुए आ रहे हैं ये। इनकी बल्लेबाजी देख लीजिए या फिर इनकी गेंदबाजी देख लीजिए, हर जगह अपना बेस्ट देने की कोशिश करते हैं, परंतु महमूदुल्लाह ने अपने एक्सपीरियंस का बहुत ही अच्छा यहाँ पे ए, पेश किया परफॉर्मेंस को कि कैसे एक इनिंग को पेश किया जाता है। महमूदुल्लाह एक एक्सपीरियंस खिलाड़ी, परंतु mehidy Hasan मिराज का उन्होंने बहुत ही अच्छे से साथ दिया। भारतीय गेंदबाजी में वाशिंगटन सुंदर ने एक ही ओवर में दो विकेट निकाले, पर वो कुछ खास नहीं कर पाए। जो सिराज थे, सिराज की गेंदबाजी भी शुरू में थोड़ी बहुत ठीक ठाक रही, दस ओवर में तिहत्तर रन उन्होंने दिए। दीपक चहर इंजर्ड हो चुके हैं, कुलदीप सेन भी इंजर्ड हो गए, रोहित शर्मा के भी थंब इंजरी हो गई थी, तो रोहित शर्मा थर्ड ओडीआई में नहीं खेलेंगे और टेस्ट में नहीं खेलेंगे। तो बांग्लादेश की टीम दो सौ साठ प्लस का स्कोर लगा देती है, यानी दो सौ इकहत्तर का स्कोर लगा देती है, जहाँ पे हम एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि दो सौ बना लेंगे, दो सौ बीस बना लेंगे, दो सौ चालीस बना लेंगे, परंतु यहाँ पर दो सौ सत्तर यानी कि कम से कम बीस से तीस रन बांग्लादेश एक्स्ट्रा करके गया है। और मैच विनिंग नॉक यहाँ पर मेहदी हसन मिराज ने खेली। कॉन्फिडेंस बिल्कुल बांग्लादेश के साथ था। शुरुआत भारत की वैसी ही हुई, विराट कोहली, शिखर धवन अपने पहले दो तीन ओवर में चलते बने, ये चौदह रन पर दो विकेट गिर चुके थे। उसके बाद श्रेयस अय्यर, वाशिंगटन सुंदर की छोटी सी पार्टनरशिप लगती है, वहाँ सुंदर का विकेट भी जाता है। उसके बाद अक्षर पटेल आते हैं, अक्षर पटेल और श्रेयस अय्यर की अच्छी पार्टनरशिप लगती है, दोनों अर्धशतक लगाते हैं। उनकी जो इनिंग है और महमूदुल्लाह और मेहदी हसन की इनिंग में यही डिफरेंस है कि मेहदी हसन फिनिश करके आए हैं और महमूदुल्लाह ने सेवेंटी प्लस स्कोर किया है। अगर वही चीज़ श्रेयस अय्यर और अक्षर पटेल करते कि अक्षर पटेल अस्सी प्लस स्कोर करते और श्रेयस अय्यर की अच्छी सेंचुरी होती तो एक बेहतरीन नॉक होती, परंतु श्रेयस अय्यर टीम को क्रॉस नहीं करा पाए। उसके बाद आते हैं मिस्टर फिटेस्ट शार्दुल ठाकुर। उनको टीम में रखा क्यों जा रहा है मेरे को यही समझ नहीं आ रहा। उनकी चाहे बैटिंग की बात कीजिए या गेंदबाजी की बात कीजिए, बिल्कुल भी अच्छी परफॉर्म नहीं आ रही है, उनकी फिटनेस बहुत ख़राब हो रही है, उनकी फील्डिंग बहुत वेस्ट आ रही है। तो यहाँ पर भारतीय टीम को इस पर काम करने की जरूरत है, सिर्फ फिट खिलाड़ियों को रखे, परफॉर्मेंस भी सबसे ज़्यादा मायने रखती है। दीपक चहर ने एक सिक्स लगाया, जहां सब ये मान बैठे थे कि team india वन साइडेडली ये मुकाबला हार जाएगी। दो ओवर में चालीस रन चाहिए थे और रोहित शर्मा इस स्थिति में नहीं थे कि वो ऐसी पारी खेले, तो उन्होंने अटैक किया। उनके सामने जो गेंदबाज आए, इबादत हुसैन या फिर महमूदुल्लाह, सबको उन्होंने रौंद दिया। परंतु लास्ट ओवर में बीस करीब रन चाहिए थे और दो गेंदों पर दो छक्के चाहिए थे। एक पे उन्होंने सिक्स लगाया, तो जहां भी लगभग दो या तीन छक्के चाहिए होते हैं पर वहां बहुत ही मुश्किल चांस होते हैं, परंतु रोहित शर्मा ने काफ़ी अच्छा प्रयास किया और मुस्ताफिजुर रहमान का एक्सपीरियंस यहाँ जीत गया। और जो बात करूँ मैं बांग्लादेश की गेंदबाजी की, वो भी काफ़ी बेहतरीन रही। शाकिब अल हसन काफ़ी अच्छा करे, परंतु इस सीरीज़ में जो मैन ऑफ the series जाने वाले हैं वो mehidy Hasan मिराज उसके नंबर वन कैंडिडेट हो गए हैं, क्योंकि जैसे उन्होंने पिछले दो मैचों में परफॉर्मेंस की है वो बहुत ही ज़बरदस्त रही है। और बांग्लादेश क्रिकेट दो हज़ार सोलह से मेरे हिसाब से सिर्फ वो एक ही सीरीज़ आ रहे हैं और लगातार बारह तेरह सीरीज़ वो जीत चुके हैं, तो अनडिफिटेबल घर पे बांग्लादेश की टीम बनती जा रही है। तो ओडीआई में वो अच्छा कर रहे हैं, उसके लिए कॉन्ग्रेचुलेशंस। बांग्लादेश के जो यंगस्टर्स हैं मेनली वो काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। सवाल उनके मिडिल ऑर्डर में है कि जो इनके मेन प्लेयर है मुशफिकर रहीम है, वो क्या कर रहे हैं भाई, परफॉर्मेंस तो उनकी कुछ नहीं आ रही है, तो उस पर भी काम करने की ज़रूरत है। तो दोस्तों I hope जो मैंने आपको बताया वो पसंद आएगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि श्रेयस अय्यर ने एक बड़ा रिकॉर्ड बना दिया है कि भारतीय टीम की तरफ से पंद्रह सौ रन बनाने वाले वो पहले खिलाड़ी बन गए हैं। सबसे तेज़ पंद्रह सौ रन उन्होंने बनाए हैं। पंद्रह सौ रन बनाए हैं वो चौंतीस इनिंग में बनाए हैं। उससे पहले ये रिकॉर्ड के एल राहुल के नाम था, छत्तीस इनिंग्स उन्होंने ली थी। उसके अलावा कोहली और धवन की अड़तीस इनिंग्स में। के एल राहुल आज फिर घटिया बैटिंग करके गए। जब भी team india को उनकी जरूरत होती है वो हमेशा ही खराब परफॉर्मेंस करके जाते हैं। पर इंडिया को मैं चाहूँगा कि वो लास्ट मैच तो कम से कम अपने रिस्पेक्ट के लिए जीते। जो बांग्लादेश की टीम है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग नजर आ रही है, मोमेंटम उनके साथ है, तो वो इंडिया का अगर क्लीन स्वीप कर देते तो भी आपको शॉक होने की ज़रूरत नहीं है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, अच्छे लगे तो उसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।